फिल्म की शुरुआत में हमें रात का समय दिखाया जाता है। यहाँ टेस नाम की एक लड़की इस शहर में एक ड्रीम जॉब के लिए आई थी। हर शहर में उसने अपने लिए एक मकान किराए पर लिया है, लेकिन वह उस घर की चाबी भूल जाती है। इसलिए वह उस कंपनी को कॉल करती है जिससे उसने यह घर किराए पर लिया है और वापस अपनी कार में चली जाती है ताकि कंपनी उसे चाबी दिला सके। तो उसे लगता है कि उस घर में कोई है। वह वापस घर में आती है और दरवाज़ा खटखटाती है और खिड़की से देखने लगती है। उस घर में एक लड़का था जो दरवाज़ा खोलता है और उसे बताता है कि उसने यह घर एक कंपनी से किराए पर लिया है, लेकिन वह लड़का टेस को बताता है कि उसने यह घर भी किराए पर लिया है। मतलब कंपनी ने यह घर दो लोगों को किराए पर दिया था। बाहर बहुत बारिश हो रही थी तो लड़का टेस को अंदर आने के लिए कहता है। टेस भी बेबस थी, इसलिए वह अंदर आती है और पूरे घर को चेक करने लगती है ताकि यहाँ कोई दिक्कत न हो। अब वह लड़का उसे उस कंपनी के कागजात दिखाता है जिससे उसने घर किराए पर लिया था। टेस उसे बताता है कि यह घर आपका है, आप यहाँ रह सकते हैं। मैं अपनी कार में बैठकर कुछ सोचता हूँ, लेकिन वह लड़का कहता है कि नहीं, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। आप चाहें तो आज रात यहाँ रुक सकते हैं और उसके लिए चाय बनाना शुरू कर सकते हैं। लेकिन टेस भी अपने लिए एक कमरा तलाश रही थी। वह लड़का उससे कहता है कि तुम्हें अभी कोई कमरा नहीं मिल रहा है, तुम एक काम करो, आज रात यहीं ठहरो। तुम चाहो तो मेरे कमरे में सो सकते हो, मैं यहाँ सोफे पर सोऊंगा। अब जब वह कमरे में जाती है तो उसे लड़के का पर्स दिखाई देता है, जिससे वह आईडी कार्ड की तस्वीर लेती है, क्योंकि अगर उसके साथ कुछ गलत होता है तो उसके पास कुछ सबूत होंगे। जब वह नहाने के बाद बाहर आई तो लड़का उसके लिए शराब की बोतल लेकर बैठा था। आप चाहें तो मेरे साथ बैठ सकते हैं, जैसे तुमने चाय नहीं पी है वैसे ही मत पियो, क्योंकि मुझे पता है कि आपको मुझ पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। अब टेस धीरे धीरे उस पर विश्वास करने लगी थी। टेस उसके साथ बैठती है और थोड़ी और बात करती है कि वह यहाँ नौकरी करने आई है, और कुछ देर बात करने के बाद वह सो जाती है। थोड़ी देर बाद टेस को लगता है कि किसी ने उसके कमरे का दरवाज़ा खोल दिया है। वह डर जाती है और जाग जाती है। उसे लगता है कि लड़का उसका कुछ नहीं करेगा, लेकिन जब उसने उसे देखा तो वह सो रहा था। अब वह लड़के को जगाती है और उससे पूछती है, क्या तुमने ऐसा नहीं किया? तुम क्या कह रहे हो? मैं सो रहा था। फिर हम देखते हैं कि इस घर में इन दोनों के अलावा कोई और भी था। अब टेस फिर सो जाती है। जब वह सुबह उठती है तो उसे लड़के का लिखा हुआ एक पेपर मिलता है, जिसमें उन्होंने लिखा कि मैं काम के लिए बाहर जा रही हूँ, हम शाम को मिलेंगे। टेस भी अपने इंटरव्यू के लिए निकल जाती है, लेकिन जब वह इस घर से बाहर आती है और देखती है आसपास के सभी घर टूट गए, यानी इस घर के अलावा वहां कोई नहीं रहता था, और उसे यह बहुत अजीब लगता है। फिर वह अपने बॉस से मिलने जाती है और उनका इंटरव्यू भी बहुत अच्छा रहा, यानी अब उसे नौकरी मिल गई है। जब उसका मालिक उससे पूछता है कि वह कहाँ रह रही है, फिर जब वह इस शहर और घर के बारे में बताती है, तब बॉस कहते हैं कि वह जगह बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तुम वहां से जल्दी निकल जाओ। जब टेस अपना इंटरव्यू देकर फिर घर आती है तो अब वो खुद इस जगह से डरने लगी थी। जब वह घर के अंदर जा रही थी तभी वहां एक आदमी आता है। वह आदमी उसे इस घर में जाने से रोक रहा था, लेकिन टेस डर जाती है और अंदर आ जाती है। वह आदमी उससे कह रहा था कि मेरी बात सुनो, बाहर आइए। वह बहुत डर जाती है और पुलिस को फोन करती है। वह घर छोड़ने का फैसला करती है। उसका सारा सामान पैक कर देती है। फिर कुछ देर बाद जब वह थोड़ी ठीक हो जाती है, फिर वह वॉशरूम जाती है। वहां कोई ऊतक नहीं था। जब वह टिश्यू लेने के लिए बेसमेंट में जाती है तभी वहां का दरवाजा अपने आप बंद हो गया और उसका फोन भी बाहर था। अब वह वहां से निकलने का रास्ता तलाश रही थी। तभी उसे दीवार के अंदर एक रस्सी दिखाई देती है। जब वह खींचती है तभी वहां से एक दरवाजा खुलता है, यानी यहाँ एक और गुप्त द्वार था। वह अंदर नहीं जाती, जाहिर है वह डरी हुई थी क्योंकि वहां बहुत अंधेरा था। बहुत सोचने के बाद वह बल्ब के नीचे एक दर्पण लगाती है ताकि उसकी आंखों से रोशनी अंदर जा सके। अब जब वह अंदर जाती है फिर उसे अंदर एक और कमरा मिलता है। एक पलंग, एक कैमरा और एक बाल्टी थी जो खून से लथपथ था। यह सब देखकर वह बहुत परेशान हो जाती है क्योंकि यहाँ बहुत अजीब सामान था। लेकिन अब वो लड़का भी वहां आ गया। वह उसे खिड़की से बुलाकर बेसमेंट खोलने के लिए कहती है। अब जब वह आता है और तहखाने का दरवाजा खोलता है, टेस बहुत डरा हुआ था और घर से निकलने लगता है। लेकिन वह लड़का कहता है, क्या मामला है, आप मुझे सब कुछ बता सकते हैं। वह उसे वहां के कमरे के बारे में बताती है, वहां बिस्तर और कैमरे के बारे में। उनका कहना है कि यह तहखाना है। ठीक है, तुम रुको, मैं जांच कराऊंगा, पर तुम यहाँ मेरा इंतजार करो, क्योंकि अगर बेसमेंट का दरवाजा फिर से बंद हो जाता है फिर हम दोनों फंस जाएंगे, इसलिए आप बाहर इंतजार कर रहे हैं। अब वह अंदर जाता है, लेकिन जब वो लड़का काफी देर तक वापस नहीं आता, टेस उसे खोजने के लिए वापस तहखाने में जाता है और दरवाजे पर कुर्सी लगा दी ताकि दरवाजा दोबारा बंद न हो। जब वह अंदर आती है, फिर इस बार वह दूसरा रास्ता ढूंढती है, मतलब बेसमेंट के अंदर एक और रास्ता था। वह डर के मारे अंदर चली जाती है। वहां उसे उस लड़के की आवाज सुनाई दे रही थी। कौन कह रहा था, कृपया मेरी सहायता करे। जब वह जाकर देखती है, वहां लड़का उसे बताता है, यहाँ कोई और है जिसने मुझे काटा है, हमें यहाँ से जल्दी निकलना है। अचानक वहां एक अजीब औरत आती है जो बहुत डरावना था और उस लड़के के सिर को दीवार से लगा देता है और उसे मार डालता है। फिर हम कहानी में अभिनेता लड़के को देखते हैं।
जो कहीं जा रहा था, उसे कॉल आती है। वह लड़का जो फिल्म में उनके साथ काम करता था, उन्होंने उस पर आरोप लगाया है कि उसने उसके साथ दुर्व्यवहार किया है, इसीलिए उन्हें कुछ दिनों के लिए फिल्म से हटाया जा रहा है। अब यह अभिनेता लड़का, वह बहुत चिंतित था। वह अपने प्रबंधक के पास जाता है। उसे कौन बताता है, आप शहर छोड़कर कहीं नहीं जा सकते, न ही आप अभी किसी फिल्म में काम कर सकते हैं, क्योंकि वह लड़की उसके खिलाफ मामला दर्ज कराया था। अब वह इन सब से ऊब चुका है और अपने घर रहने चला जाता है। उसके सिवा कोई और नहीं था जहां टेस और वह लड़का रहता था। जब वह उनका सामान देखता है, फिर वह कंपनी को कॉल करता है और पूछता है, क्या तुमने मेरा घर किसी को रहने के लिए दिया था? वह हाँ कहता है, कुछ दिन पहले हमने यह मकान किराए पर दिया था। वह यह कहता है और फोन बंद कर देता है। ये बहुत अजीब था। इस घर के मालिक को पता नहीं था कि उसका घर किराए पर है। फोन बंद करने के बाद वह तहखाने के दरवाजे को देखता है, जिसके सामने कुर्सी थी जिसे टेस ने रखा था। वह इसे हटा देता है और दरवाजा बंद कर देता है। रात में जब वह बहुत नशे में था, वह उस लड़की से सॉरी कहता है जिसने उनके खिलाफ केस दर्ज कराया था और फिर सो जाता है। सुबह वह टेस और उस लड़के का सामान देखता है। अब वह सोच रहा था कि शायद तहखाने में कुछ है। जब वह तहखाने के दरवाजे पर जाता है, तभी उसे लगता है कि कोई चल रहा है। वह डर जाता है और फिर चाकू और टॉर्च से तहखाने के अंदर चला जाता है, जहां उसे वही आईना दिखाई देता है जिसे टेस ने लगाया था। वहां वह कमरा भी जहां कैमरा और बेड थे। यह सब देखकर वह बहुत खुश होते हैं और बाहर आने के बाद वह इस घर की लंबाई चौड़ाई नापने लगता है और सोचता है, इस घर में इतना बड़ा बेसमेंट है, मैं इस घर को बहुत सारे पैसे में बेच सकता हूँ। और फिर वापस जाने के बाद वह उस कमरे की लंबाई और चौड़ाई नापने लगता है। वह रास्ता खोज लेता है जिसे टेस ने देखा था, जिसे देखकर वो और भी खुश हो जाते हैं, जहां पिंजरे भी रखे गए थे। जब वह आगे जाता है, वहां उसे एक और कमरा दिखाई देता है जिसमें टीवी पर एक शो था, छोटे बच्चों को कैसे पालें। तभी वह देखता है कि कुछ उसकी ओर आ रहा है। यह वही महिला थी जिसने टेस के साथ लड़के की हत्या की थी और अब वह इस अभिनेता लड़के को भी रखती है एक गुप्त गड्ढे में, जहां टेस उसकी देखभाल करती है। हाँ, टेस अभी भी जीवित थी और इसी बेसमेंट में मौजूद था। अब हम इस घर की पुरानी कहानी के बारे में जानते हैं। यह सब क्यों हो रहा था। इस घर का असली मालिक, उसका नाम फ्रैंक था। अब वह बेबी डिलीवरी के लिए कुछ चीजें खरीदता है, जिसके बाद वह एक महिला का पीछा करता है और अपने घर चली जाती है, यह कहते हुए कि वह प्लम्बर है। वह उस महिला के घर जाता है और अपनी खिड़कियां खोल देता है, जिसके बाद वह वापस अपने घर आ जाता है। तभी उसका पड़ोसी उसे बताता है कि मैं यह घर छोड़ रहा हूँ। फ्रैंक कहते हैं कि तुम जाओ, मैं यहाँ से कभी नहीं जाऊंगा। जब वह घर का ताला खोलता है, बहुत दर्दनाक चीखें थीं जो बेसमेंट से आ रहे थे। अब यह सब क्यों हो रहा था? फ्रैंक तहखाने में क्या कर रहा था? यह हम कहानी में जानेंगे। कहानी फिर से वर्तमान में आती है। हम टेस देखते हैं। टेस और वह अभिनेता लड़का गुप्त गड्ढे में अभी भी थे। टेस कहते हैं, मुझसे डरो मत, अपना ख्याल। फिर वह महिला उसे दूध की बोतल देती है और उसे पीने के लिए कहता है। वह अभिनेता लड़का ऐसा नहीं करता है। टेस कहते हैं, उसकी बात सुनो और एक बच्चे की तरह व्यवहार करें, तब तुम बच जाओगे। लेकिन वह ऐसा नहीं करता, क्योंकि टेस समझ गया कि अगर वह ऐसा करती है तब वह इस स्त्री से बच जाएगी। लेकिन अभिनेता लड़का उसकी कौन नहीं सुनता। फिर यह महिला उसे अपने साथ ले जाती है। वह उसके साथ व्यवहार कर रही थी मानो वह कोई डरा हुआ छोटा लड़का हो, और दरवाजा खुला छोड़ दिया। इसका फायदा उठा रहे हैं। टेस अब यहाँ से भाग जाती है। वह महिला उसका पीछा कर रही थी, लेकिन वह उस गुप्त तहखाने से बाहर आती है और दूसरे बेसमेंट से खिड़की तोड़ने की कोशिश करता है और बाहर निकलने की कोशिश करता है। तो वही आदमी उसकी मदद करता है जिसने उन्हें पहली बार इस घर में जाने से रोका। जब टेस उस आदमी को बताता है उस महिला के बारे में, तब वह आदमी कहता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ, अगर आप खुद को बचाना चाहते हैं फिर यहाँ से बहुत दूर चले जाओ, नहीं तो वो औरत आपको जिंदगी भर अपने पास रखेगी। लेकिन टेस उसे बताता है कि अंदर कोई और फंसा हुआ है, मेरी मदद की जरूरत किसे है। अब वह आदमी कहता है, देखें कि आपको क्या करना है, लेकिन रात में उस महिला से बचने के लिए, क्योंकि वह रात को बाहर आती है। अब टेस वहां से भाग जाती है और एक गैस स्टेशन पहुंचता है और पुलिस को बुलाती है। दूसरी तरफ हम अभिनेता लड़के को देखते हैं जो उस महिला से बचकर सीक्रेट रूम में आ गया। वहां उसे बहुत सारे कपड़े भी दिखाई देते हैं, जिनमें से एक उस महिला की ड्रेस थी जो हमने देखा। वह फ्रैंक अपने घर गया और खिड़की खोली। अभिनेता लड़का बहुत सारे वीडियो टेप देखता है जिस पर अलग अलग लड़कियों के नाम लिखे हुए थे। वहां हम पुराने फ्रैंक को भी देखते हैं जो अभी भी जीवित था और उसी बेसमेंट में रह रहा था। फ्रैंक उस अभिनेता लड़के से पानी मांगता है। अब जब यह लड़का वीडियो टेप चलाता है, यहाँ हम पता लगाते हैं। हमने कमरा देखा, वहां फ्रैंक लड़कियों को लाता था और उनके साथ बुरा व्यवहार करता था और उनके वीडियो बनाते थे। साथ ही वह कई लड़कियों का अपहरण भी करता था और उन्हें पिंजरे में बंद करके रखता था। जब अभिनेता लड़का वीडियो में यह सब देखता है, उसे बहुत बुरा लग रहा था। वह सोचता है कि कोई आदमी इतना बुरा काम कैसे कर सकता है। अब वह यह देखकर कहता है कि मैं भी बुरा हूँ, मैंने भी एक लड़की के साथ गलत किया है। अब फ्रैंक उसे देखकर बंदूक उठाता है, जिसे देखने के बाद अभिनेता लड़का डर गया, लेकिन वह खुद को मारता है। लेकिन दूसरी तरफ पुलिस टेस की बातों को गंभीरता से नहीं ले रही थी। उन्हें लगता है कि यह लड़की पागल है और वह हमसे झूठ बोल रही है। पुलिस यहाँ से चली जाती है। अब टेस खुद घर की खिड़की तोड़ती है और कार की चाबी ले आती है।
जब वह यहाँ से जाने लगती है, तभी वह महिला अपनी कार के सामने खड़ी हो जाती है और उसे पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन टेस ने उसे कार से मार डाला और अभिनेता लड़के को बचाने के लिए बेसमेंट के अंदर चला जाता है। फिर वह भी बाहर आ रहा था और डर के मारे वह टेस पर फ्रैंक की बंदूक से गोली मार देता है, यह सोचकर कि वह उसके सामने पागल औरत है। वह टेस की देखभाल करता है और उसे बाहर लाता है। तब वह आदमी भी वहीं था। टेस को इस घर में जाने से किसने रोका था? वह उसे अपने साथ ले जाता है। अब वह उससे पूछता है, यह महिला कौन है और वह हमसे क्या चाहती है? महिला चालीस साल से इस घर में है, लेकिन अभिनेता लड़का कहता है, ये कैसे हो सकता है? यह घर मेरा है। वह आदमी कागजों के अनुसार कहता है, यह घर तुम्हारा होगा, लेकिन वह घर वास्तव में उस महिला के पिता का है जिसका नाम फ्रैंक है। यहाँ हमें पता चलता है कि यह महिला कोई और नहीं है, वास्तव में वह फ्रैंक की बेटी थी और फ्रैंक जो लड़कियों के साथ कुछ भी करता था, वह उन्हें यहाँ लाता था। यह महिला उनके काम की एक भयानक मिसाल थी जो फ्रैंक की सजा थी, क्योंकि उस समय फ्रैंक की बेटी बहुत छोटी लड़की थी और यह सजा फ्रैंक को उनकी बेटी के रूप में मिली। यह सब जानने के बाद वे दोनों बहुत हैरान हुए। अभिनेता लड़का टेस बताता है कि मुझे तुम्हें अस्पताल ले जाना है, लेकिन वह आदमी कहता है अभी नहीं, वह पागल और भयानक महिला हर जगह घूम रही होगी, लेकिन वह यहाँ नहीं आएगी। लेकिन वह महिला यहाँ भी आती है और इस आदमी को मार डालता है। वह उससे बचकर पानी की टंकी पर चढ़ गई, लेकिन अभिनेता लड़के के हाथ में बंदूक, वह नीचे गिरती है। अब जैसे ही यह महिला उनके पास आती है, वह टेस नीचे फेंकता है ताकि उसकी जान बच जाए, लेकिन वह महिला भी टेस के पीछे कूद जाती है क्योंकि वह उसे अपनी बेटी समझ रही थी। लेकिन वे दोनों बेहोश हो जाते हैं। जब अभिनेता लड़का उनके पास आता है, वह समझता है कि वह मर चुकी है, लेकिन टेस अभी भी जीवित थी। जब वह उसे बंदूक से बचाने की कोशिश करता है, वह स्त्री भी जीवित हो उठती है और इस आदमी को मार डालता है और फिर वह टेस से प्यार करने लगती है। उसे देखकर ऐसा लगा कि एक माँ अपने छोटे बच्चे से प्यार करती है, लेकिन कहीं वो महिला टेस को बता रही थी कि वह उसे मार डाले, क्योंकि आज उसके साथ जो कुछ भी हो रहा था उसके पिता फ्रैंक के बुरे कर्मों का परिणाम था। टेस उसे मारना नहीं चाहता था, लेकिन वह ऐसा सोचती है अगर वह उसे नहीं मारता तो उसका जीवन और भी बुरा होगा, इसलिए उसने इस महिला को गोली मार दी और फिर वह शहर छोड़ देती है। और इसी के साथ फिल्म की कहानी यहीं खत्म होती है।